नमस्कार शिक्षक बंधुओं, सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Swara Unacademy classes पर। यहाँ हम उपस्थित हुए हैं मॉड्यूल 11 भाषा शिक्षण शास्त्र, जो दीक्षा ऐप पर चल रहा है इसमें, और ये निष्ठा प्रशिक्षण कार्यक्रम के तहत है। इसकी मुख्य प्रश्नोत्तरी के साथ मैं यहाँ हाजिर हूँ। आप सभी लोग जानते हैं कि इसका जो नामांकन है आप एक दिसंबर से कर पाएंगे और अंतिम तिथि इसकी आप सभी लोग जानते हैं कि पंद्रह बारह दो हज़ार बीस होगी। इस तरीके का कुछ इंटरफेस आपको यहाँ नजर आएगा जब अपनी दीक्षा ऐप पर आप ओपन करेंगे इसे। और ये सभी राज्यों के लिए मान्य है, यानी यही सेम प्रश्नोत्तरी होती है, कहीं कोई डिफरेंस नहीं होता। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। और उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। देखिए, सबसे पहले हमने प्रश्नोत्तरी को ओपन किया अपनी दीक्षा ऐप में जाकर, और जब ये आप मॉड्यूल कर रहे होंगे तो लास्ट में आपको प्रश्नोत्तरी मिलेगी। फिर उसके बाद आप पहला क्वेश्चन देखिए, जैसे पहला क्वेश्चन पे आप पहुंचेंगे तो आपके सामने ऑप्शंस दिए गए हैं, चार ऑप्शंस हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पढ़ने के समय में, तो निम्नलिखित में आप देखिए यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा पढ़ने के समय करने का कार्य है, तो शिक्षक का घर से पाठ पढ़कर आना और कक्षा में उसी को पढ़ाना, ये नहीं, यानी जो ऑप्शन आपका सही है वो ये है जो ब्लू कलर से है, कक्षा को चार या दो के समूह में विभाजित करना और पाठ को बारी-बारी से पढ़वाना, शिक्षक बच्चों को समझ के साथ पाठ को डिकोड यानी व्याख्या करने को कहना। उसके बाद आप एरो पे जाएंगे और आगे की तरफ बढ़ जाएंगे। फिर अगला क्वेश्चन आपको मिलेगा, देखिए यहाँ जो ऑप्शन आपको मिलेगा वो ऑप्शन, ऑप्शन आपके सामने ये है, यानी एक पूर्व पठन कार्य का उद्देश्य है। क्या उद्देश्य है? पाठ के विचारों के साथ सीखने वाले के पिछले अनुभव का ज्ञान और ज्ञान को जोड़ना। इस प्रकार ये दो सवाल हो जाते हैं। तीसरे सवाल की तरफ चलते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कि पढ़ना अर्थ गढ़ना है, इस कथन से क्या अभिप्राय है? तो इस कथन से अभिप्राय जो हमारा है वो है पढ़ना पाठ के विचारों को समझना, तो ये ऑप्शन सही हो जाता है। फिर अगली तरफ चलेंगे तो देखिए यहाँ पर कि जैसे ही हम वर्तमान भाषा सीखने के नज़रिए से निम्नलिखित में से कौन सा सच है या है, तो आप इस एरो को पर्टिकुलर जैसे क्लिक करेंगे तो इसकी डिटेल आपको यहाँ पर देखिए मिल जाएगी। यहाँ चार ऑप्शंस दिए गए हैं, इनमें से कौन सा चीज़ें सत्य है ये हमें बताना है। तो इसमें देखिए सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, आप देखिए यहाँ पर ये चीज़ है पहले वाले में, सोचना एक साथ विकसित होता है। यही जो ऑप्शन दिया गया है यही सही है, बाकी जो है यहाँ पर गलत है। तो आप इस एरो को फिर से आप ओके करेंगे यहाँ पर, और जैसे ही ओके करेंगे तो आपके सामने देखिए ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ आपका जो ऑप्शन सही होगा वो ऑप्शन आपका सही होगा पहला ऑप्शन यानी सत्य है। उसके बाद आप आगे बढ़िए, यहाँ अगले क्वेश्चन में जाएंगे तो बच्चे, जब बच्चे स्कूल में प्रवेश करते हैं तो हमें क्या करना है, मौखिक कर्ण साधनों के माध्यम से भाषा के साथ परिचित कराना है उन्हें, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा। फिर उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ देखिए सेम जैसा अभी पिछला क्वेश्चन था उसके पहले वाला बिल्कुल उसी तरीके से आप देखेंगे कि यहाँ एरो बना हुआ, इस एरो पे हम जाकर इसको पहले हम बड़ा कर लेंगे, यानी पूरी डिटेल इसकी हम देख लेंगे। तो जैसे देखेंगे तो यहाँ पर पूरी डिटेल हमें मिली। तो यहाँ जो हमारा ऑप्शन सही होगा वो देख लेंगे कि पहला ऑप्शन पढ़ लिया हमने, मातृभाषा दूसरी भाषा की शिक्षा में हस्तक्षेप करती है, तो ये भी नहीं, कथन सही बताना है। दूसरी भाषा सीखने में मातृभाषा ने ना तो समर्थन करती है और ना ही जो है हस्तक्षेप करती है, तो ये हो गया। यहाँ जो तीसरा ऑप्शन है ये सही है हमारा, मातृभाषा दूसरी भाषा सीखने के लिए एक संसाधन है और मातृभाषा दूसरी भाषा सीखने का समर्थन करती है, यानी तो इस प्रकार जो हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा वो तीसरा और चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी यहाँ पर जो विकल्प सही होगा वो ये विकल्प यहाँ पर सही हो जाएगा। कथन तीसरा और चौथा सही होगा। अगले का सवाल की तरफ चलते हैं, बच्चे यानी ऑब्लिक मानव सीखता है, तो यहाँ पर काफ़ी जो है प्रयास के साथ जो है सीखता है। यहाँ पर आप देखिए काफ़ी प्रयास के बिना, काफ़ी प्रयास के बिना मातृभाषा जो है वो सीखता है। अगला सवाल है हमारा, भाषा सीखने में केंद्रीयता का अर्थ है, क्या अर्थ है? सभी यानी विषय वस्तु सीखना मूल रूप से भाषा सीखना है, तो ये ऑप्शन इसका सही होगा। फिर एरो की तरफ जाएंगे तो आगे बढ़ जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, मातृभाषा आधारित बहुभाषिक क्या है? तो यहाँ बहुभाषिक क्या है, सभी बच्चे अपनी मातृभाषा में स्कूली शिक्षा शुरू करते हैं और कई भाषाओं को जोड़ते हुए आगे बढ़ते चले जाते हैं। तो इसी तरीके से अगला क्वेश्चन, भाषा सीखने की रणनीति के रूप में बहुभाषिकता का क्या अर्थ है? तो यहाँ क्या अर्थ है इसका आप देखिए कि ये ऑप्शन जो है हमारा इसका ब्लू वाला सही होगा। कक्षा में शिक्षण अधिगम के लिए बच्चों की भाषा का उपयोग करना, तो ये ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। देखिए कि हमने टोटल क्वेश्चंस जो हैं टेन किए यहाँ पर, और कोई भी क्वेश्चंस जो है सभी का जो हमने आंसर दिया, कोई भी हमने क्वेश्चन स्किप नहीं किया। अब यहाँ सबमिट कर देंगे। जैसे ही हमने सबमिट किया तो हमें स्कोर यहाँ जो नज़र आएगा वो टेन आउट ऑफ टेन मिलेगा। फिर यहाँ से हम एग्जिट कर जाएंगे और हमारी प्रश्नोत्तरी कंप्लीट हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ ये आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। आप दूसरे शिक्षकों तक भी इसे पहुँचाएंगे और आप अगर कोई सुझाव होगा तो कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में।